प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study with pradeep पे। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं Upsssc lekhpal भर्ती के बारे में, कब और कैसे करें तैयारी जिससे अब होगा लेखपाल बनने का सपना पूरा। तो आपका सपना कैसे पूरा होगा इसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में बताई गई है। आप बिना डिस्ट्रैक्ट हुए, बिना डिस्टर्ब हुए पूरे वीडियो को गौर से सुनिएगा, आप खुद समझ जाएंगे कि आपको तैयारी करने के लिए क्या कुछ चाहिए। ठीक है, तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं वीडियो को, बिना वक्त गवाए। जल्दी से लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए यदि आप नए हैं तो। साथ में मैं बता दूं, यहाँ पे मैंने आपको ये चार चीज़ें बता दी हैं इसके पहले वाले वीडियो में, यदि आप नहीं देखें देख लीजिएगा, वहाँ पे डिटेल में मैंने सब पे स्टडी की है। हालांकि यहाँ पे मैं आपको बता दूं जो होमवर्क किया गया था वहाँ पे डिटेल में बताया गया था। पहला है पेट का आंसर की कब आएगी, तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं, थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं। ठीक है, पेट की आंसर की कब आएगी, तो आप देखेंगे दो से तीन दिन में पेट की आंसर की आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, दो से तीन दिन में आपको पेट की आंसर की देखने को मिल जाएगी। हालांकि बहुत सारे चैनल ये बता रहे थे कि आज पाँच बजे तक आ जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, आपका दो तीन दिन में देखने को मिल जाएगा। ठीक है, रिजल्ट आपका अक्टूबर महीने में आने वाला है। सबसे बड़ी चीज़ अक्टूबर महीने में रिजल्ट आने वाला है। लेखपाल का नोटिफिकेशन भी अक्टूबर महीने में ही आएगा। साथ में अथेंटिक कट ऑफ की बात कर लें तो अभी मैंने आपको इस वीडियो में बताया था, अगर आप जनरल ओबीसी में फीमेल या मेल हैं तो आप पचपन प्लस माइनस पचपन प्लस माइनस टू या थ्री, इसी के इर्द गिर्द आपकी मेरिट जाने वाली, पचपन प्लस माइनस टू या थ्री पे आपकी मेरिट जाने वाली है। आप बिना टेंशन के अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। तैयारी क्यों शुरू कर देना, ये भी मेरी बात को ध्यान से सुन लीजिएगा, उसके बाद आप सारी चीज़ समझ जाएंगे कि मैं बताना क्या चाह रहा था और आपको समझाना क्या चाह रहा था। ठीक है, यदि आप यहाँ पे पचपन प्लस माइनस, वैसे तो मैं कहूँगा पचास पे, लेकिन अगर आप पचपन प्लस माइनस हैं तो आप आराम से जान लीजिए तीन नंबर दो नंबर प्लस माइनस है, तो आप तैयारी शुरू कर दीजिए बिना वक्त गंवाए। ठीक है, वरना आपको नुकसान सहना पड़ जाएगा। अब मेरी बात को एक एक करके चीज़ों को समझने का प्रयास करिए। सबसे पहले आपका नवंबर में पेपर होने वाला है। ठीक है, नवंबर में पेपर मान लेते हैं अक्टूबर के सेकेंड वीक में भर्ती आती है, आपका एक महीने तक फार्म पड़ता है, पच्चीस दिन फार्म पड़ता है, ये आपका अक्टूबर खत्म, अक्टूबर क्या हो गया, समाप्त हो गया। नवंबर में आपका पेपर होने वाला, नवंबर के पच्चीस को मान लेते हैं या लास्ट में एकदम मान लेते हैं तीस नवंबर को पेपर मान लेते हैं, हालांकि उतना लास्ट जाएगा नहीं, लेकिन नवंबर में हम मान लेते हैं पेपर लास्ट में, ठीक है, तीस को। अब आपके पास समय कितना बचा, सितंबर है, अक्टूबर है, नवंबर है। नवंबर में आपका दीपावली है, कई फेस्टिवल है, दशहरा है, दीपावली और सारे काम है जिसमें आपका मिला जुला के कुछ न कुछ वक्त जाया होना ही है। आप ना चाहते हुए भी आपका समय नष्ट होता है, आप नहीं चाहेंगे तब भी आपका कुछ न कुछ वक्त जाता है। ठीक है, आपके पास क्रीम टाइम जो बची है वो पचास दिन की बची है। आप कहेंगे सर कौन से कैलकुलेशन कर रहे हैं, कैलकुलेशन सर सही कर रहे हैं। आपके पास सब गिने चुने पचास से पचपन दिन बचे हैं, इससे ज़्यादा अगर आप अपने पास वक्त मानते हैं तो फिर आप अपना नुकसान कर रहे हैं।
आपके पास उंगली पे गिने हुए 50 दिन बचे हैं, उसके बाद आपके पास जो भी 20-22 दिन बचे हैं वो आपके लिए रिवीजन के बचे हैं। अगर इससे ज़्यादा आप अपने पास पढ़ाई के लिए वक्त मानते हैं तो फिर आप अपना नुकसान कर रहे हैं। फिर ये मत कहिएगा कि किसी ने बताया नहीं, मैं आपको चिल्ला चिल्ला के बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपके पास गिने चुने 50 दिन बचे हैं, आपको करना क्या है? देखिए आपके पास हिंदी पढ़ना है, ठीक है, आपको क्या पढ़ना है, आपको पढ़ना है मैथ पढ़ना है, आपको क्या पढ़ना है, विलेज डेवलपमेंट पढ़ना है, ठीक है, विलेज डेवलपमेंट पढ़ना है, और आपको क्या पढ़ना है, और आपका एक पोर्शन है जीके, जीके पढ़ना है, जीएस नहीं पढ़ना है, गलती करना मत। जितने चैनल जीएस पढ़ा रहे हैं उन लोगों से साफ कहो कि भैया हमारे कोर्स में जीके दिया गया है, पेट में जीएस पढ़ा पढ़ा करके सबने आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर रखी है। आपने सभी चैनल पे जाकर जाकर के आपने जीएस पढ़ा, खूब दबा दबा के जीएस पढ़े। आप कहाँ जा करके इतिहास में रिसर्च कर रहे थे, आप भूगोल में रिसर्च कर रहे थे, पेपर फ्रंट लाइन का आया था, लेखपाल में भी यही होगा, याद रखिएगा। जीके को तीन भागों में बांट देते हैं। पहला भाग आपका हो जाता है जीके का जो होता है वो यूपी स्पेशल हो जाएगा, जो कि 5 नंबर का आएगा, 10 नंबर का आपका करंट आएगा, ठीक है, और पाँच के दस क्वेश्चन जो आपके आएंगे उसमें इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, नागरिक शास्त्र, करंट सब कुछ है। इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, संविधान, अर्थव्यवस्था, विज्ञान, सब कुछ 10 क्वेश्चन में कवर होगा। यानी सबसे ज़्यादा अगर फोकस हम करें तो करंट अफेयर्स पे है, और किस पे है, करंट अफेयर्स पे है, और 5 नंबर आपका किस पे है, यूपी स्पेशल पे। मैं किसी चैनल का नाम नहीं लूंगा जहां पे स्टैटिक जीके और करंट अफेयर्स पढ़ाए जाते हों, वहां से आप जाकर के जरूर पढ़िएगा। इस समय मैं अपना कोई बैच नहीं बेच रहा हूं, मेरा बैच जो भी था वो चल रहा है, नहीं चल रहा है, मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं बताऊंगा। आपकी इच्छा करे तो आप देखिएगा। मैं आपसे बस इतना कहूँगा कि आपको जहाँ पसंद आ रहा है, इस समय किसी चैनल पे पीछे मत पड़िए, जहाँ आपको पसंद आ रहा है, आपको लग रहा है कि यहाँ से हमें लाभ हो सकता है, वहाँ से जाकर के आप परचेज करिए, या बिना परचेज किए हुए आपको जैसा मिले आप जरूर देखिए। इस समय 50 दिन लग करके काम कर लीजिए, आपका 50 साल बेहतर हो सकता है, मुझे लगता है ऐसा, ठीक है। अब बात आती है विलेज डेवलपमेंट की। सब जगह नए सिरे से पढ़ाया जाएगा, कोई भी टीचर पुराना नहीं पढ़ाया, पहले वाला पढ़ाया गया होगा, बहुत सारी टॉपिक नई ऐड की गई हैं। आप नेट से चाहे डाउनलोड करके पढ़िए, चाहे उसे पीडीएफ लीजिए, चाहे बुक बहुत सारी मार्केट में आई, सबके लिए नया है, ठीक है। मैथ जो लोग पहले से तैयारी कर रहे थे उनको कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए उनको फोकस ज़्यादा करना है और उनको कोई फोकस ही नहीं करना है। जो लोग नए हैं, जिनको पहली बार तैयारी करना है, उनको फोकस ज़्यादा करना है। हिंदी की भी वही बात है, हिंदी में आपका 20 नंबर का व्याकरण है जिसमें आपका पैराग्राफ भी रहेगा और 5 नंबर का आपका हिंदी साहित्य का इतिहास रहेगा। याद रखिएगा 5 इतिहास के क्वेश्चन होंगे हिंदी साहित्य के और पाँच बीस नंबर का आपका पैराग्राफ के साथ जो है पूरा आपका व्याकरण होगा। यानी व्याकरण पे ज़्यादा फोकस करना है, फिर आपको साहित्य पे फोकस करना है। उसी तरह से मैथ में अंक गणित का पोर्शन ज़्यादा है, लगभग 20% का, बीजगणित और रेखा गणित का पोर्शन सिर्फ 5 नंबर का है, जिसमें आपको डीआई वगैरह दी गई है और आपको वो दिया गया, आसान क्वेश्चन आएंगे फ्रंट लाइन के। अगर आप आर एस अग्रवाल सॉल्व करते हैं तो उसका ए वाला सेक्शन सब सॉल्व करिए, आपके सारे क्वेश्चन वहीं से मिल जाएंगे, ठीक है।
मुझे लगता है कि आप इस बात को पूरी तरह से समझ गए होंगे। अब मैं जो समझाना चाह रहा हूं, देखिए आपको डिस्ट्रैक्ट करने वाले बहुत डिस्ट्रैक्ट करेंगे। पहली बात तो आज से आप ये संकल्प कर लीजिए कि फालतू का आप कटाप, फालतू की चीज़ें देखने नहीं जाएंगे। अगर आपके 50 के इर्द गिर्द है, 50 से प्लस आप हैं, तो आप चुपचाप अपनी तैयारी करिए। जिन लोगों का उनसे कम है, ठीक है, अगर वो दूसरी पिछली भर्ती में कहीं शामिल थे तब तो उसकी तैयारी करें, अगर नहीं शामिल थे तो आगे भी और भाई वैकेंसी आने वाली, जैसे होमगार्ड की वैकेंसी आने वाली, ठीक है, उसके लिए वो पढ़ते रहें, बैठिएगा मत, पढ़ते रहिएगा। होमगार्ड की वैकेंसी आने वाली, इलाहाबाद हाई कोर्ट में चपरासी की वैकेंसी आने वाली, यानी डी ग्रुप की वैकेंसी आने वाली, क्लर्क की वैकेंसी आने वाली है, ठीक है। तो बैठे ना, अपनी तैयारी को जारी रखें। आपको इन दोनों भर्तियों में लगभग 4000 पद हैं, आपको लाभ मिलेगा। इलाहाबाद हाई कोर्ट से दो भर्ती आप देख पा रहे होंगे, आप जाइए सरकारी रिजल्ट पे देख लीजिए, दो भर्ती दिखाई पड़ रही, समीक्षा अधिकारी की और कंप्यूटर ऑपरेटर की। ये दोनों भर्ती इलाहाबाद से निकल चुकी हैं। दो भर्तियां और निकलने वाली, समूह सी का और समूह डी की, यानी चपरासी की और उसकी क्लर्क की, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आप निराश ना हो, आप अपने काम को आगे बढ़ाएं। लेकिन जिन लोगों का उससे प्लस है, आपसे लेखपाल से बेहतर कोई भर्ती नहीं आने वाली, तो आप उस पर पूरा फोकस करिए और आप अपनी तैयारी को बढ़ाइए। जो लोग ये कह रहे हैं 70 प्लस मेरिट बनेगी, 80 प्लस मेरिट बनेगी, 90 प्लस मेरिट बनेगी, वो लोग पेपर के 6 घंटे पहले ये भी कह रहे थे कि आज पेपर कैंसिल हो जाएगा। तो एक दिन पहले ये कह रहे थे पेपर पिस्टे ले लिया गया है, पेपर कैंसिल हो जाएगा, पेपर लीक हो गया है। कुछ हुआ? कुछ नहीं हुआ ना। वो सारी चीज़ें चल रही हैं, पेपर आपका चेक किया जा रहा है, कॉपी चेक की जा रही, पेपर आपका हुआ, सब कुछ हुआ। तो उन लोगों के चक्कर में पड़ करके आप अपना वक्त मत जाया करिए। मैं आपसे फिर कह रहा हूं, मैं आज किसी भी बैच की बात नहीं करूंगा। आप अगर नहीं देखें तो कट ऑफ वाला वीडियो देख लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए चैनल पे हैं। अगर इस तरह की चीज़ें आपको जाननी है, सुननी है, समझनी है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे चैनल है, सुबह वो कुछ कहते हैं, दोपहर में कुछ कहते हैं, शाम को कुछ कहते हैं और रात वाले न्यूज में कुछ कहते हैं। पाँच पाँच बार वीडियो डालते हैं यूपी ट्रिपल एस सी पे, पांच बार पांच तरह की बातें करते हैं, एक ही वीडियो को घुमा फिरा करके 20 बार दिखाते हैं। तो ऐसी चीज़ों पे क्यों आप जा रहे हैं, क्यों अपना समय बर्बाद कर रहे हैं, मैं समझ नहीं पाता हूँ। आप इन चीज़ों से थोड़ा सा बचिए और इन लोगों को अगर आप प्रोत्साहन देते रहेंगे जो इस तरह के अफवाह फैला रहे हैं, लोगों को डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं, तो शायद आपके लिए नहीं समस्या होगी, बल्कि आपके आने वाले जो भाई बहन इष्ट मित्र हैं उनके लिए भी समस्या होगी। ऐसे लोगों को आप तुरंत कहिए कि ऐसी चीज़ें नहीं हैं, ठीक है। बात मेरी आप समझ गए होंगे। यहाँ पे सारी चीज़ें सत्य और सटीक बोली जाती हैं, आपको बुरी लगेगी, मैं जानता हूँ कुछ लोगों को बुरा लग रहा होगा, जो चमचे होंगे किसी चैनल के उनको बुरा लग रहा होगा, वो डिसलाइक कर चुके होंगे अब तक या चैनल से भाग चुके होंगे। तो ऐसी चीज़ें आप मत करिए, आप कोशिश करिए कि आप अपना सपना पूरा करने के लिए लग जाइए। अभी भी आपके पास 50 दिन है, 20 दिन रिवीजन के हैं। यदि आप इस समय गलती कर रहे हैं तो फिर आप अपना भुगतेंगे, आप समझेंगे ये बात सच है, इसलिए कड़वी लग रही है, झूठे मैं आपको बहकाना जा सकता हूँ, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद तो कम आया होगा, आपको बुरा लगा होगा ज़्यादा, लेकिन कहना मेरा फ़र्ज था, मैंने कह दिया। समझना और करना आपका फ़र्ज है और अपने मित्रों तक ये बात पहुंचानी आपकी फ़र्ज है। जो फालतू की वीडियो आप इधर उधर शेयर कर रहे हैं उसकी जगह पे इस सही वीडियो को पहुंचाइए जो आपके लिए हेल्पफुल होगा, आपके मित्रों के लिए हेल्पफुल होगा।
तो फिर हम लोग मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, जय हिंद, ठीक है।